Hi guys welcome back to the channel everyone Pro Kabaddi season 9 के लिए यहाँ पर ऑफिशियल रिटेंशन अनाउंसमेंट होते जा रही है और आज bengaluru bulls की ऑफिशियल रिटेंशन की बात करते हैं, जो आज रिटेन प्लेयर्स हुए हैं। टोटल छह रिटेन प्लेयर्स यहाँ पर bengaluru bulls ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिए हैं और ये छह हुई प्लेयर्स के बारे में मैं पहले भी बता चुका था। अगर आपने मेरा वीडियो पहले भी देखा हो तो ऑफिशियली रिटेन होने से पहले भी मैं पूरी रिटेन player list आपको बता चुका था। तो चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं आज के इस वीडियो में। bengaluru bulls ने टोटल छह प्लेयर्स रिटेन करे हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं तीन इलीट रिटेन्ड प्लेयर्स से। तीन प्लेयर्स इलीट कैटेगरी में रिटेन करे गए हैं, जहां पर सबसे पहला नाम है डिफेंडर महेंद्र सिंह का। महेंद्र सिंह bengaluru bulls की तरफ से खेलते आ रहे हैं, काफी समय से खेलते आ रहे हैं, अच्छे डिफेंडर है। पिछले सीजन कुछ 50-55 लाख के अराउंड इनको खरीदा था और ये रिटेन हो चुके हैं। महेंद्र सिंह देखते हैं, कप्तान की जरूरत है। पवन सहरावत रिलीज हो चुके हैं, ये कंफर्म हो चुका है। सहरावत क्यों रिलीज हुआ है इसके ऊपर भी वीडियो डल चुका है चैनल पे, तो जाके देख लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। चलो ठीक है, और तो यहां पर अब कप्तान की जरूरत है। क्या महेंद्र सिंह नए कप्तान बन सकते हैं bengaluru bulls के? एक्सपीरियंस है, अच्छे डिफेंडर है, देखते हैं, मजा आने वाली है। अगले प्लेयर जो रिटेन हुए हैं वो है मयूर कदम। ये भी डिफेंडर है और ये भी रिटेन हुए हैं। पिछले सीजन bengaluru bulls की तरफ से अच्छा खेले थे ये। डिफेंस में महेंद्र और मयूर कदम की जोड़ी एक बार वापस से देखने को मिलने वाली है। और तीसरा इलीट प्लेयर जो रिटेन हुआ है वो है जीबी मोरे। अब ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग लगा मेरे को, चंद्रन रंजीत और जीबी मोरे में एक टॉसअप रहने वाला था। यहां पर जीबी मोरे के साथ गई है team. Most probably GB More की जो प्राइस है वो कम है। चंद्रन चंद्रन रंजीत कुछ 88 या 80 लैक्स के थे और जीबी मोरे कम के हैं, तो इसीलिए शायद यहां पर जीबी मोरे को रिटेन किया गया है। जीबी मोरे ऑलराउंडर है, डिफेंस भी मतलब संभाल लेते हैं और ये as a third raider, as a second raider भी उभर कर आ सकते हैं इस सीजन। तो अब देखते हैं, जीबी मोरे को रिटेन करा गया है तो ये मैचेस इस सीजन ज्यादा खेलने वाले हैं। तो ये तीन इलीट रिटेन प्लेयर्स हो गए। इसके बाद अब बढ़ते हैं अगले, मतलब जो यंग यंग प्लेयर्स कैटेगरी है, वहां पर एक प्लेयर रिटेन हुआ है जो है सौरभ नांदल। ये रिटेन होना ही था, लाइक इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है, लाइक इसमें तो आप कुछ सोच भी नहीं सकते। सौरभ नंदल bengaluru bulls की तरफ से काफी समय से बहुत अच्छा खेलते हुए आ रहे हैं, काफी अच्छे डिफेंडर हैं ये। यंग प्लेयर कैटेगरी में इनको रिटेन कराया गया है और कोई कोई दिक्कत नहीं है, इनको रिटेन होना था, बढ़िया प्लेयर है, इस सीजन भी मजा आने वाली है। सौरभ नंदल भी यहां पर bengaluru bulls की टीम का हिस्सा रहने वाले हैं। और अगले दो प्लेयर्स जो रिटेन हुए हैं वो एनवाईपी में हुए हैं, under new young players category में रिटेन हुए हैं। पहले है भरत हुड्डा और दूसरे है अमन अंतिल, डिफेंडर है। ये सब वीडियो मतलब ये सब प्लेयर्स के बारे में मैं वीडियो बना चुका हूं ऑलरेडी, ठीक है। ये ऑफिशियली रिटेन player list है, एक बार वापस से इसीलिए आपको बता रहा हूं और यकीन हो जाए, ये सब ऑफिशियल अपडेट्स हैं। भरत हुड्डा पिछले सीजन अच्छा खेले पवन सहरावत के साथ, लाइक पवन सहरावत जब बेंच पे बैठते थे तो इन्होंने रेडिंग डिपार्टमेंट अच्छा संभाला था। भरत हुड्डा यहां पर इस सीजन हो सकता है कि एक प्रोबेबल फर्स्ट रेडर उभर कर आ जाए, एक लाइक फ्रंट लाइन रेडर उभर कर आ जाए bengaluru bulls के। भरत हुड्डा अच्छे लंबे कद के खिलाड़ी है, मजा आने वाली है, अच्छा अच्छा रेडर है ये। और आखिरी प्लेयर जो रिटेन हुआ है वो है अमन अल, अमन अंतिल।
जो bengaluru bulls के कोच है उन्होंने बोला था, मेरे को याद है एक बार bengaluru bulls के कोच ने बोला था कि इस सीजन अमन अंतिल अमन अंतिल को देखना, पिछले सीजन की बात चल रही है, सीजन एट में अमन अंतिल ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो अमन शौली इस सीजन भी यहाँ पर रिटेन हुए हैं, bengaluru bulls से खेलने वाले हैं। तो ये छह प्लेयर्स यहाँ पर bengaluru bulls ने इस सीजन रिटेन करे हैं, महेंद्र सिंह, अमन अंतिल, भरत हुड्डा और सौरभ नांदल। इसी के साथ यहाँ पर जो रिटेन हुए हैं दो प्लेयर्स और मयूर कदम और जीबी मोरे। सो बस मेरी तरफ से आज की ये वीडियो थी, फटाफट से आपको ऑफिशियल रिटेन player list बता दी। अगर अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर देना। बाय बाय, ठीक है।